Welcome to my channel Heartily Creation. आज की जो मेरी रेसिपी है, प्याज को चाकू से ना काटकर हाथ से तोड़कर खाने की जो TRICK है वो बहुत ही लाजवाब और खाने में जो प्याज है वो काफ़ी मीठा लगता है। जो जितना भी कड़वा प्याज हो, इस TRICK से आपका जो प्याज है काफ़ी मीठा हो जाएगा। मैंने यहाँ लिए हैं प्याज और यहाँ मैं प्याज के जो छिलके हैं उनको चाकू से उतार लूँगी। आपको सभी जितने भी प्याज हैं उनके छिलके उतार लेने हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, यकीन मानिए ये खाने में काफ़ी टेस्टी होते हैं। और मैंने इनको काट लिया और काट कर इसे वॉश कर लिया है। और यहाँ मैंने लिया है एक पत्थर का, जिस पे हम रोटी बेलते हैं, जिसे हम चकला बोलते हैं। और मैंने यहाँ प्याज लिया और प्याज को मैं मुट्ठी से तोड़ूँगी। जिस टाइप से जो मैंने TRICK की है इसी TRICK से ही करना है। इससे क्या है, जितना भी जो इसका पानी होगा वो निकल जाएगा, वो कड़वाहट निकल जाएगी इसमें और प्याज की जो मिठास है वो काफ़ी बढ़ जाएगी। मैं ऐसे सभी प्याज को मुट्ठी से धीरे धीरे तोड़ लूँगी। आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखें। ये देसी, कहते हैं ना कि देसी जो TRICK होती है लोग अपनाते हैं, ये वही TRICK है। अक्सर गांव में जो लोग TRICK अपनाते हैं यही TRICK से प्याज को तोड़ कर खाते हैं। इसकी जो मिठास है ऐसे करने से बढ़ जाती है और प्याज जो है वो मीठा हो जाता है, इसकी सारी कड़वाहट निकल जाती है। यहाँ जो है प्याज देख सकते हैं कि टूट गया और मैंने इसको अच्छे से दबा दूंगी और दबाने से इसका जो पानी है वो निकल जाएगा। दोनों हाथों से आपको बीच में प्याज रख के इसको दबा देना है। इस टाइप से प्याज जो अलग हो जाएगा ये, और इसकी मिठास भी बढ़ जाएगी। आप देख सकते हैं इस टाइप से जो पानी वो निकलेगा इसका। और इसे आप सभी प्याजों को ऐसे आपको धीरे धीरे करके तोड़ना है। और मैं यहाँ पानी लूँगी जो कि ठंडा पानी है और प्याज को उसमें मैं अच्छे से वॉश कर लूँगी और इसे अच्छे से दबा लूँगी ताकि जो पानी और जो कड़वाहट है वो निकल जाए। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, यकीन मानिए ये खाने में काफ़ी टेस्टी लगेंगे आपको। मैं सभी प्याज़ों को पानी से निकाल दूंगी और इन्हें हाथों से प्याज को अलग कर दूंगी ताकि जो इनके छिलके हैं अलग-अलग हो जाए और खाने में भी आसानी रहे। मैं सभी प्याज़ों को ऐसे अलग कर दूंगी। ये थी मेरी आज की Video. अगर आपको मेरी ये Video पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।